Welcome to Expert Steno Academy. Expert Steno Academy में आप सभी का बहुत स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने बात की थी फ्रेजोग्राफी के बारे में। आज इस क्लास में हम एक नए कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे जो है large circle S W and S S और SZ. ये कुछ रूल्स मैंने पहले से लिख के रखे हैं। सबसे पहले बात करते हैं एस डब्ल्यू के रूल्स के बारे में। A large initial circle written with the same motion as the circle S gives the sound of S W. Example मैंने तीन लिए हैं, सीट का, स्वीट का और स्विच का। इस रूल का मतलब है कि अगर हम इनिशियल में एक लार्ज सर्कल ड्रॉ करेंगे विद द सेम मोशन, उसी मोशन से जैसे हम एस का करते थे, तो वो एस डब्ल्यू की साउंड देगा। एग्जाम्पल मैंने तीन लिए हैं। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट एग्जाम्पल के बारे में। जैसे आप जानते हैं छोटा सर्कल एस की साउंड देता है, जैसे मैंने सीट में बना के दिखाया। इस रूल का मतलब है कि अगर हम बड़ा सर्कल इनिशियल में ड्रॉ करेंगे तो वो एस डब्ल्यू की साउंड देगा। जैसे इसमें मैंने बड़ा सर्कल ड्रॉ किया तो ये एस डब्ल्यू की साउंड दे रहा है, ये बन गया स्वीट। छोटा ड्रॉ किया तो ये बन गया सीट। बड़ा सर्कल इनिशियल में ड्रॉ करेंगे तो ये एस डब्ल्यू की आवाज देगा, ये बन गया स्वीट। अब हम बात करते हैं थर्ड एग्जांपल के बारे में। इसमें मैंने बड़ा सर्कल ड्रॉ किया है तो ये एस डब्ल्यू की साउंड दे रहा है और ये वर्ड बन गया स्विच। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट लाइन के बारे में। If sound of S W is followed by a vowel, stroke S and W both are written. Example मैंने लिया है स्वे का। इस लाइन का मतलब है कि अगर एस डब्ल्यू की साउंड के बाद कोई वोवल आ रहा है, कोई मात्रा आ रही है, तो stroke S and W both are written. जैसे स्वे में एस और डब्ल्यू के बाद मात्रा आ रही है तो हम इसमें ये वाला एस डब्ल्यू वाला सर्कल नहीं यूज कर सकते। जैसे स्वे है ना, स्वे में एस डब्ल्यू की साउंड के बाद वोवल आ रहा है यानी मात्रा आ रही है, तो इसमें हमें एस और डब्ल्यू ऐसे लिखना पड़ेगा, इसके थ्रू हम नहीं लिख सकते। अब हम बात करते हैं SS और SZ के रूल्स के बारे में। ए लार्ज मीडियल और final circle gives the sound of SS और SZ intervening vowel E. Example मैंने तीन लिए हैं, नेसेसिटी का, कॉजेस का और पोजेस का। इस लाइन का मतलब है कि अगर हम मीडियल में या फाइनल में एक लार्ज सर्कल ड्रॉ करेंगे तो वो SS और SZ की साउंड को देगा, इंटरवेनिंग वोवल उसमें ई आएगा। एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। जैसे नेसेसिटी मैंने फर्स्ट एग्जाम्पल लिया, नेसेसिटी में मीडियल में, इसमें है ना मीडियल और फाइनल, मीडियल और फाइनल, फाइनल यानी लास्ट में, मीडियल में हमने एक बड़ा सर्कल ड्रॉ किया, ये SS की साउंड दे रहा है और इसमें इंटरवेनिंग वोवल ई आ रहा है, तो ये बन गया नेसेसिटी। अब बात करते हैं सेकंड एग्जाम्पल के बारे में। कॉजेज में भी मैंने एक फाइनल, इसमें बताया था ना फाइनल में, फाइनल में बड़ा सर्कल ड्रॉ किया है तो ये बन गया कॉजेज।
अब हम बात करते हैं थर्ड एग्जाम्पल के बारे में। पोजेस। पोजेस में मैंने लास्ट में एक बड़ा सर्कल ड्रॉ किया है जो SS की साउंड दे रहा है। इसका है कि मिडिल में और जो फाइनल में बड़ा सर्कल लगेगा वो SS और SZ की साउंड देगा, इंटरवेनिंग वोवल ई होगा। पोजेस में फाइनल में लास्ट में बड़ा सर्कल जो लगा है वो SS की आवाज दे रहा है और उसमें इंटरवेनिंग वोवल आ रहा है ई। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट लाइन के बारे में। When a vowel other than E comes that is placed within circle. अगर ई के अलावा कोई और वोवल आएगा तो वो सर्कल के बीच में लिखा जाएगा, जैसे मैंने तीन एग्जांपल्स के थ्रू बताया भी है, एग्जिस्ट में, एग्जॉस्ट में और एक्सरसाइज में। एग्जिस्ट में इस वाला वोवल की साउंड आ रही है तो इसमें अब लिखा है ना कि अदर देन ई, तो ये सर्कल के बीच में लगेगा, जैसे मैंने इसमें बना के दिखाया। अब बात करते हैं सेकंड एग्जांपल के बारे में। एग्जॉस्ट में नोट वाला वोवल आ रहा है तो मैंने इसमें अदर देन ई है ना, तो इसमें सर्कल के बीच में लगाया है। उसके बाद बात करते हैं एक्सरसाइज की। एक्सरसाइज में आई वाला वोवल आ रहा है, अदर देन ई है ना, तो इसमें सर्कल के बीच में लगेगा। इस रूल का मतलब है कि अगर ई के अलावा कोई भी वोवल आएगा तो वो सर्कल के बीच में लगेगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट लाइन के बारे में। Stroke S is written when final S is followed by a vowel. Stroke S पूरा लिखा जाएगा अगर उसके बाद कोई वोवल यानी कोई मात्रा आ जाएगी, जैसे पुलिसी में मैंने बताया है, पुलिसी में एस के बाद मात्रा आ रही है तो एस पूरा लिखा गया। जेलसी में भी एस के बाद मात्रा आ रही है तो एस पूरा लिखा गया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट लाइन के बारे में। इस लाइन का मतलब है कि अगर कोई वर्ड हम स्ट्रेस से बोलते हैं, जैसे पोजेस और मैंने पोजेज का एग्जांपल लिया है, पोजेस वर्ड हम स्ट्रेस से बोलते हैं, पोजेस बोलेंगे तो स्ट्रेस से बोलते हैं पोजेस, तो इसमें एक तो हम सर्कल लगाएंगे और एक एस लगाएंगे। लेकिन सेम उसी तरह बट पोजेज में, पोजेज में हम स्ट्रेस लेके नहीं इस वर्ड को बोलते, जैसे बोला पोजेज, तो इसमें हम बड़े वाला सर्कल यूज कर सकते हैं। अब हम सेकंड एग्जांपल समझते हैं और आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे रिसेस और रेसिस वर्ड है, रिसेस बोला, ये रिसेस वर्ड स्ट्रेस से बोला गया रिसेस, तो इसमें हम एक एस और सर्कल यूज कर सकते हैं। लेकिन रेसिस में हम रेसिस स्ट्रेस नहीं लेके बोल रहे, तो इसमें हम ये बड़े वाला सर्कल यूज कर सकते हैं। ये मैंने कुछ नीचे फ्रेजेस लिखे हैं जो इससे बनते हैं, इस कंसेप्ट से, उसके बारे में हम नेक्स्ट क्लासेस में बात करेंगे। एक बार आप देख लीजिए, जैसे एज वी हैव है, एज वी हैव का ये बड़े सर्कल के थ्रू ऐसे फ्रेज बन गया और ये एज वी हैव लिखा गया। सेकंड मैंने बनाया है एज वी कैन, ये बड़े सर्कल के थ्रू एज वी कैन का फ्रेज बनाया है। इसके बारे में हम आगे वाली क्लासों में बात करेंगे। ये इससे रिलेटेड था तो मैंने कुछ नोट कर दिए। As well as, as well as का फ्रेज बना है ये बड़े वाले सर्कल से। In this city, in this city का फ्रेज बना है जैसे मैंने इसमें बना के दिखाया है। इसके बारे में हम नेक्स्ट क्लासेस में बात करेंगे। ये इससे रिलेटेड था तो मैंने नीचे कुछ फ्रेजेस बना दिए। तो आज की इस क्लास में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.